Hello friends, welcome to civil services dream. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जनरल स्टडीज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। तो आइए इसी के साथ आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत में तेल की पहली परिष्करणशाला स्थापित की गई थी। ए विशाखापत्तनम में, बी मुंबई में, सी डिगबोई में या डी बरौनी में। जी, इसका राइट आंसर है सी डिगबोई में। असम के तिनसुकिया जिले में स्थित डिगबोई तेल परिशोधन संयंत्र न केवल भारत का बल्कि एशिया का भी सबसे पुराना तेल संयंत्र है। मतलब कि ये भारत का सबसे पहला नहीं, ये एशिया का सबसे पुराना तेल संयंत्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, शताब्दी एक्सप्रेस रेलगाड़ी का नाम किसकी शतवार्षिकी को संबोधित करता है? ए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, बी महात्मा गांधी, सी भारत का स्वतंत्रता युद्ध, डी पंडित जवाहरलाल नेहरू। जी, इसका राइट आंसर है डी पंडित जवाहरलाल नेहरू। तत्कालीन रेल मंत्री माधवराव सिंधिया ने भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के जन्म शताब्दी के अवसर पर 1988 में में इस रेलगाड़ी का उद्घाटन किया था। आरंभ में यह रेलगाड़ी दिल्ली से झांसी तक जाती थी, बाद में इसे भोपाल तक चलाया जाने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीका में अस्वान डैम द्वारा बनाई गई झील है। A Chad, B Tanganyika, C Nasser या डी विक्टोरिया। जी, इसका राइट आंसर है सी नेसार। उन्नीस सौ अट्ठावन से 1971 के मध्य मिस्र में नील नदी पर आसवान हाई डैम के निर्माण के दौरान नासेर झील का निर्माण किया गया था। यह विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। मतलब नेसार जो है वो विश्व की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। Next question, freedom from fear पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? A Benazir Bhutto, B Aung San Suu Kyi, C Nayantara Sahgal या डी मलाला यूसुफजई। जी, इसका राइट आंसर है बी आंग सान सू की। इस पुस्तक में म्यांमार की महिलाओं के साथ होने वाले अत्याचारों के विरुद्ध आवाज़ उठाई गई है। पंद्रह वर्षों तक विरोधियों के कब्जे में रहने के बाद 2010 में 2010 में लेखिका आंग सान सू की को हाउस अरेस्ट से मुक्ति मिली थी। ठीक है, 2010। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक वित्त में अधिकतम सामाजिक लाभ, अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? A Musgrave, B Findlay, C Robinson या डी डाल्टन।
जी, इसका राइट आंसर है डी डाल्टन। डाल्टन ने अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत दिया था। ये एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री थे। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया? ए उन्नीस सौ छप्पन, बी उन्नीस सौ साठ, सी उन्नीस सौ चौंसठ या डी उन्नीस सौ अड़सठ। जी, इसका राइट आंसर है ए उन्नीस सौ छप्पन। इसमें आंध्र राज्य को तेलुगु भाषी क्षेत्र हैदराबाद, जो कि वर्तमान में तेलंगाना की राजधानी है, के साथ मिलाकर 1956 में आंध्र प्रदेश की स्थापना की गई। इसी प्रकार दक्षिण में केरल और अन्य तीन राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश व बिहार की स्थापना हिंदी भाषी क्षेत्र के रूप में की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, डोलड्रम कटिबंध कहाँ स्थित है? ए भूमध्य रेखा के निकट, बी कर्क रेखा के निकट, सी मकर रेखा पर, डी ध्रुवीय क्षेत्र के निकट। जी, इसका राइट आंसर है ए भूमध्य रेखा के निकट। डोलड्रम कटिबंध कहाँ है? भूमध्य रेखा के निकट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित किस राज्य में गारो और खासी जातियां पाई जाती हैं? A Assam, B Mizoram, C Meghalaya या डी सिक्किम। जी, इसका राइट आंसर है सी मेघालय। मेघालय में गारो और खासी जातियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जलाशय अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है? ए बंगाल की खाड़ी, बी अंडमान का समुद्र, सी ग्यारह डिग्री चैनल या डी दस डिग्री चैनल। जी, इसका राइट आंसर है डी दस डिग्री चैनल या टेन डिग्री चैनल। ये क्या करता है? अंडमान और निकोबार द्वीप को अलग करता है, ten degree channel. Next question and last question, स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया पहला पत्तन था? A New Mangalore, B Kandla, C Mumbai या डी न्हावा शेवा। जी, इसका राइट आंसर है बी कांडला। 1950 के दशक में यह विकसित किया गया था। कांडला यह भारत स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया भारत का पहला पत्तन था। ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ अपना स्कोर भी शेयर करें। धन्यवाद।